गुड मॉर्निंग क्लास, आज बात करते हैं हम class twelfth chemistry chapter number two, जो कि हमारा विलयन हमने शुरू कर लिया था, उसके लेक्चर नंबर टू की, जिसमें कि हम बात करेंगे विलयनों की सांद्रता को व्यक्त करने की विधियों की, यानी कि methods of expressing concentration of solution. तो बात करते हैं पहले कि विलयन की सांद्रता होती क्या है। विलयन की सांद्रता से तात्पर्य कि हमारे पास कोई विलयन दिया गया है और उसमें हमें पता करना है कि उसमें कितनी मात्रा जो है विलेय की घुली हुई है, अर्थात उसमें जो है वह जो विलयन है तनु है या फिर सांद्र है। तो यहाँ पर परिभाषा को देखते हैं विलयन की सांद्रता की। किसी दिए गए विलयन या विलायक में उपस्थित विलेय की मात्रा उस विलयन की सांद्रता कहलाती है। अर्थात विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय की मात्रा के रूप में भी जो है इसको प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि विलय, विलयन के इकाई आयतन में उपस्थित विलेय की मात्रा को भी हम विलयन की सांद्रता कहते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि किसी विलयन का जो संगठन होता है उसे जो है विलयन की सांद्रता से व्यक्त किया जा सकता है, यानी कि उसमें कितनी मात्रा में जो है विलेय पदार्थ घुला हुआ है, यानी कि वह जो विलेय पदार्थ है वह कम मात्रा में घुला हुआ होगा तो विलयन कैसा होगा, तनु होगा। अगर विलेय जो है अपेक्षाकृत बहुत अधिक मात्रा में घुला हुआ होगा तो वह क्या होगा, सांद्र होगा। तो इसी आधार पर जो है विलयन की सांद्रता को हम डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मूला दिया गया है, विलयन की सांद्रता क्या होता है, विलय की मात्रा अपॉन विलयन या विलायक की मात्रा। और यह जो मात्रा होती है यह मोल में हो सकती है, द्रव्यमान में हो सकती है या फिर आयतन में हो सकती है। ऐसे ही जो विलयन या विलायक की मात्रा है वह किस में हो सकती है, मोल में हो सकती है, द्रव्यमान हो सकता है, आयतन हो सकता है। विलयन की सांद्रता को व्यक्त करने की हमारे पास बहुत सी विधियां हैं जिनको हम अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। तो विलयन की सांद्रता को व्यक्त करने की निम्नलिखित विधियां हैं। पहला जो है दो पार्ट में कैटेगराइज कर रखा है इसको। पहला जो है आयतन संबंधी या ताप पर निर्भर राशियां। जो आयतन संबंधी राशियां होती है वो ताप पर निर्भर राशियां होती है, वो कौन कौन सी है। पहली है आयतन प्रतिशतता, दूसरा है द्रव्यमान बटे आयतन प्रतिशतता, तीसरा हो गया मोलरता, चौथा हो गया नॉर्मलता, पांचवा हो गया फॉर्मलता और छठा हो गया शक्ति। यानी कि ये सभी जो छः की छः राशियां हैं ये आयतन संबंधी या फिर ताप पर निर्भर राशियां हैं। दूसरी कैटेगरी जो है द्रव्यमान संबंधी या फिर ताप से स्वतंत्र राशियां, यानी कि जो ताप पर निर्भर नहीं होती है। तो कौन कौन सी है वो, द्रव्यमान प्रतिशतता हो गया parts per million यानी कि पीपीएम, तीसरी होगी parts per billion पीपीबी, और चौथी होगी मोललता molarity, और पांचवी मोल प्रभाज। अब इनको हम नेक्स्ट इसमें एक एक करके इनको एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं द्रव्यमान प्रतिशतता की। यहाँ पर द्रव्यमान प्रतिशतता का फॉर्मूला लिखा गया है, जो कि होता है विलेय का द्रव्यमान किसमें, ग्राम में, विलेय का द्रव्यमान ग्राम में अपॉन विलयन का द्रव्यमान ग्राम में और इंटू हंड्रेड। तो इस फॉर्मूले की मदद से हम इसको परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन के सौ ग्राम में, किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित, किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम में, उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम में द्रव्यमान को उस विलयन की द्रव्यमान प्रतिशतता कहते हैं। एक बार फिर से, किसी विलयन के सौ ग्राम में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम में द्रव्यमान को उस विलयन की द्रव्यमान प्रतिशतता कहते हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं, माना हमारे पास जो है विलेय का द्रव्यमान क्या है, स्मॉल डब्लू है, और विलायक का द्रव्यमान क्या है, कैपिटल डब्लू। तो विलयन का कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा हमारे पास, small W plus capital W, और इसको जो है अब हम फॉर्मूले में रख लेंगे। तो यहाँ से हमें जो है फॉर्मूला मिल जाएगा small W upon small W plus capital W into hundred. और एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है इसका, जल में दस प्रतिशत ग्लूकोज का विलयन। जल में दस प्रतिशत ग्लूकोज का विलयन का मतलब है, इसका तात्पर्य हम इस प्रकार से निकाल सकते हैं कि 10 ग्राम ग्लूकोज को जो है 90 ग्राम जल में घोलने पर 100 ग्राम हमें जो है विलयन प्राप्त होगा। 10 परसेंट का मतलब होता है कि दस बटे सौ, तो 10 यहाँ पर हो गया विलेय का द्रव्यमान और 100 क्या हो गया विलयन का कुल द्रव्यमान, यानी कि विलेय प्लस विलायक का द्रव्यमान। तो विलेय कितना है हमारे पास, 10 है, तो हमारे पास विलायक यानी कि पानी का कितनी मात्रा आ जाएगी, 90। तो जल में 10 परसेंट ग्लूकोज का द्रव्यमान का मतलब है कि जो ग्लूकोज हमारे पास है 10 ग्राम ग्लूकोज को जो है 90 ग्राम जल में घोलने पर हमें जो है टोटल कितने ग्राम का विलयन प्राप्त हो रहा है, 100 ग्राम का। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं आयतन प्रतिशतता की। आयतन प्रतिशत सांद्रता का फॉर्मूला यहाँ पर है, विलेय का आयतन मिलीलीटर में अपॉन विलयन का आयतन मिलीलीटर में और इंटू हंड्रेड। तो इस फॉर्मूले की मदद से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कि किसी विलयन के 100 मिलीलीटर में, अर्थात किसी विलयन के 100 मिलीलीटर आयतन में उपस्थित विलेय के मिलीलीटर में आयतन को क्या कहते हैं, प्रतिशत सांद्रता। एक बारी फिर से, किसी विलयन के 100 मिलीलीटर आयतन में उपस्थित विलेय के मिलीलीटरों की संख्या को आयतन प्रतिशत सांद्रता कहते हैं। यहाँ पर जो है इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सपोज दैट हमारे पास जो है ये स्मॉल भी क्या है, विलेय का आयतन, और कैपिटल भी क्या है, विलायक का आयतन। तो यहाँ से हम इसको जो है जो फॉर्मूला हमारे पास आएगा आयतन प्रतिशत सांद्रता का, small V upon small V plus capital V. और एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है एथेनॉल का जल में दस प्रतिशत विलयन। एथेनॉल का जल में दस परसेंट, दस प्रतिशत विलयन का तात्पर्य है कि दस मिलीलीटर एथेनॉल को जो है हम नब्बे मिलीलीटर जल में मिलाएंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, कुल आयतन जो विलयन का प्राप्त होगा सौ सौ एम एल प्राप्त होगा। यानी कि जो दस परसेंट का मतलब है दस बटे सौ, तो फॉर्मूले में देख के रख लो, ये हो गया दस विलेय का आयतन और सौ क्या हो गया विलयन का कुल आयतन। तो विलयन का कुल आयतन कितना है, सौ एम एल है। तो यानी कि इसमें विलेय तो दस हो गया, लेकिन जो विलायक होगा कौन, जो पानी होगा वो नब्बे एम एल होगा। जब हम दस एम एल को नब्बे एम एल पानी में मिलाएंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें, पूरा सौ एम एल का विलयन प्राप्त होगा। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं द्रव्यमान बटे आयतन प्रतिशत सांद्रता की। इसका फॉर्मूला क्या होता है, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत सांद्रता इज इक्वल टू विलेय का भार किसमें, ग्राम में, और अपॉन विलयन का आयतन मिलीलीटर में। जैसे कि यहाँ पे जो है ये नाम से ही पता चल रहा है द्रव्यमान बटे आयतन, तो यानी कि जो द्रव्यमान होगा वो ऊपर होगा और जो आयतन होगा वो बटे में होगा। तो द्रव्यमान बटे आयतन प्रतिशत सांद्रता की परिभाषा हम जो है इस प्रकार से जो है इसको परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन, किसी विलयन के सौ मिलीलीटर आयतन में उपस्थित विलेय का ग्राम में द्रव्यमान उस विलयन की द्रव्यमान आयतन प्रतिशत सांद्रता कहलाती है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिया गया है सोडियम कार्बोनेट का दस प्रतिशत विलयन, जिसका मतलब है कि जो दस ग्राम सोडियम कार्बोनेट जो है सौ मिलीलीटर सोडियम कार्बोनेट विलयन में उपस्थित है। यानी कि दस ग्राम सोडियम कार्बोनेट जो है सौ ग्राम सॉरी दस ग्राम सोडियम कार्बोनेट जो है सौ ग्र, सौ मिलीलीटर सोडियम कार्बोनेट के विलयन में उपस्थित है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं पीपीएम में सांद्रता, यानी कि पार्ट्स प्रति मिलियन में। पीपीएम में सांद्रता का यहाँ पर फॉर्मूला दिखाया गया है, विलेय का भार ग्राम में बटे विलयन का आयतन मिलीलीटर में इंटू दस की घात छः, यानी कि एक मिलियन में कितने लाख होते हैं, दस लाख होते हैं। तो हम कह सकते हैं इस प्रकार से हम इसको पार्ट्स प्रति मिलियन को परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन के दस की घात छः मिलीलीटर या फिर दस लाख मिलीलीटर में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम में भार को विलयन की पार्ट्स प्रति मिलियन सांद्रता कहते हैं। जहाँ पे हम अभी तक द्रव्यमान प्रतिशतता या फिर आयतन प्रतिशतता में सौ की मल्टीप्लाई कर रहे थे, वहीं पर यहाँ पर कितने की मल्टीप्लाई करेंगे, दस की घात छः यानी कि दस लाख की मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक मिलियन में कितने लाख होते हैं, दस लाख होते हैं। तो दस लाख मिलीलीटर में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम में भार को क्या कहते हैं हम, विलयन की पार्ट्स प्रति मिलियन सांद्रता। और फॉर्मूले से भी जो हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं पीपीएम को। एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है क्या, समुद्री जल में ऑक्सीजन की 5.82 ppm सांद्रता, जिसका मतलब होता है कि जो 10 की घात 6 ग्राम जल में जो है ऑक्सीजन के 5.82 ग्राम उपस्थित है। पीपीएम में सांद्रता का फॉर्मूला हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, विलेय का द्रव्यमान बटा विलेय का द्रव सॉरी विलेय का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान इंटू दस की घात छः, या फिर विलेय का आयतन बटे विलयन का आयतन इंटू दस की घात छः। तो इस फॉर्मूले की मदद से भी हम परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन के दस की घात छः के भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ के भागों की संख्या को पीपीएम में सांद्रता कहते हैं। और पीपीएम में जो है सांद्रता को कब व्यक्त किया जाता है, जब हमारे पास जो है विलेय की मात्रा अत्यंत सूक्ष्म हो। तो हम किस में व्यक्त करते हैं सांद्रता को, पीपीएम यानी कि पार्ट्स प्रति मिलियन में हम सांद्रता को व्यक्त करते हैं जब हमारे पास क्या हो, विलेय की मात्रा बहुत कम हो। नेक्स्ट राशि की बात करते हैं जो कि हमारे पास है शक्ति या फिर ग्राम प्रति लीटर सांद्रता। तो फॉर्मूला यहाँ पर दिया गया है विलेय का द्रव्यमान ग्राम में बटे विलयन का आयतन लीटर में। शक्ति को जो है यानी कि strength को एस से प्रदर्शित करते हैं। तो विलेय का द्रव्यमान जो है ये डब्लू से प्रदर्शित किया गया है जो कि ग्राम में है, और विलयन का आयतन क्या हो जाएगा, भी। तो डब्लू अपॉन भी जो है इस तरीके से भी इसको फॉर्मुलेट कर सकते हैं। और जब हमारे पास आयतन जो है मिलीलीटर में हो तो क्या हो जाएगा, शक्ति is equal to W upon V यानी कि आयतन मिलीलीटर में इंटू हंड्रेड हो जाएगा, और इसका मात्रक क्या हो जाएगा, ग्राम प्रति लीटर। इसको हम इस फॉर्मूले की मदद से परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के ग्राम में द्रव्यमान को उस विलयन की ग्राम प्रति लीटर सांद्रता या फिर शक्ति कहते हैं। और इसे जो है हम ग्राम प्रति मीटर क्यूब द्वारा भी व्यक्त करते हैं, ग्राम प्रति मीटर क्यूब।
नेक्स्ट अब बात करते हैं मोलरता या फिर ग्राम अणुकता या फिर मोलर सांद्रण यानी कि molarity की। तो यहाँ पर फॉर्मूला दिया गया है मोलरता का। तो विलेय के मोलों की संख्या जिसे क्या है एन से स्मॉल एन से प्रदर्शित करते हैं, विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन किसमें, लीटर में। तो मोलरता को जो है हम कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। तो capital M is equal to small N upon capital V और किसमें, लीटर में। विलयन की मोलरता को हम जो है इस फॉर्मूले की मदद से परिभाषित कर सकते हैं। तो किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के मोलों या फिर ग्राम अणुओं की संख्या को उस विलयन की मोलरता कहते हैं। और मोलरता को मैंने अभी बताया कि कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। और हम इसका जो है यहाँ पर गणितीय रूप जो है इस प्रकार से हम दिखा सकते हैं कि capital M is equal to small N upon capital V litre में। और हमें पता है कि जो एन है हमने विलेय के मोलों की संख्या, तो विलेय के मोलों की संख्या क्या होती है, विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार, यानी कि यहाँ पर दिखाया गया है मोल इज इक्वल टू ग्राम भार अपॉन अणुभार। तो N is equal to small W upon small M. तो इस मान को जो है हम यहाँ पर एन की जगह पे रखेंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें, capital M is equal to small W upon small M into capital V litre में। और जब हमें एम एल में ज्ञात करनी है मोलरता, यानी कि मिलीलीटर में ज्ञात करनी है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा W into thousand upon M into V और किसमें, मिलीलीटर में। और इसका मात्रक क्या होता है, मोल प्रति लीटर या फिर मोलर। एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है एन ए ओ एच का एक मोलर विलयन। एन ए ओ एच के एक मोलर विलयन का तात्पर्य है कि विलयन के एक लीटर में जो है एन ए ओ एच के एक मोल उपस्थित है। नेक्स्ट अब बात करते हैं हम मोलर विलयन की। तो बात करते हैं मोलर विलयन क्या होता है। हमारे पास फॉर्मूला होता है मोलरता का एन अपॉन we, यानी कि विलेय के मोल अपॉन विलयन का आयतन, और किसमें, लीटर में। यदि हमारे पास जो है विलेय के मोलों की संख्या एक हो और विलयन का आयतन कितना हो, एक लीटर हो, तो यहाँ से जो है ये एम कैपिटल एम यानी कि मोलरता हमारी आ जाएगी एक मोलर। अर्थात हम मोलर विलयन को परिभाषित इस प्रकार से कर सकते हैं कि यदि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में जो है विलेय के एक मोल उपस्थित हों तो उस विलयन को मोलर विलयन कहा जाता है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं मोललता की, यानी कि molality. तो molality क्या होती है, यहाँ पर फॉर्मूला दिया गया है ये दिया गया है मोललता इज इक्वल टू विलेय के मोलों की संख्या बटे विलायक का भार और किसमें, किलोग्राम में। तो इस फॉर्मूले की मदद से हम मोललता को परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलायक के एक किलोग्राम या फिर हज़ार ग्राम में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या या फिर विलेय के ग्राम अणुओं की संख्या को विलयन की मोललता कहते हैं और इसे जो है हम स्मॉल एम से प्रदर्शित करते हैं। मोललता इज इक्वल टू विलेय के मोलों की संख्या बटे विलायक का भार किलोग्राम में। इसको हम गणितीय रूप में प्रदर्शित करते हैं। Small M is equal to small N upon capital W किसमें, केजी में। हमें पता है कि विलेय के मोल क्या होते हैं, विलेय का भार बटे विलेय का अणुभार, यानी कि small N is equal to small W upon small M. इस मान को जब हम यहाँ पर एन की जगह पर रखते हैं तो हमें प्राप्त होता है स्मॉल एम, यानी कि मोललता is equal to W upon M into capital W और किसमें, केजी में। जो कैपिटल डब्लू है, विलायक का भार है जो, वो केजी में। अभी अगर हमें ग्राम में मोललता निकालनी है तो हमें थाउजेंड की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो small M is equal to यानी कि मोललता is equal to small W into thousand upon small M into capital W gram में, और इसका मात्रक क्या होता है, मोल प्रति किलोग्राम या फिर मोलल। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं मोलल विलयन की। तो मोलल विलयन के लिए क्या करना है, हमें जो विलेय के मोलों की संख्या है एक मोल और जो विलायक का भार है वो एक के जी हो तो हमारे पास जो मोलरता निकल के आती है वो आती है एक मोलल। तो हम इसको परिभाषित कर सकते हैं कि जब किसी विलयन में विलायक के एक किलोग्राम में विलेय के एक मोल उपस्थित होते हैं तो उसे मोलल विलयन कहते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं नॉर्मलता की, यानी कि normality. तो नॉर्मलता के यहाँ पर फॉर्मूला क्या दिया गया है, नॉर्मलता इज इक्वल टू विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या बटे विलयन का आयतन, किसमें, लीटर में। तो इसको हम परिभाषित कर सकते हैं कि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या को नॉर्मलता कहा जाता है और इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल एन से। और यहाँ पर फॉर्मूला है नॉर्मलता इज इक्वल टू विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या बटे विलयन का आयतन किसमें, लीटर में। और विलेय के ग्राम तुल्यांक इज इक्वल टू होता है विलेय का भार बटे विलयन का तुल्यांकी भार। इसे जब हम इस मान को विलेय के ग्राम तुल्यांक वाले मान को हम नॉर्मलता के फॉर्मूले में रखते हैं तो हमें प्राप्त होता है विलेय का भार बटे विलयन का तुल्यांकी भार अपॉन विलयन का आयतन। इसको हम गणितीय रूप में किस प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं? Capital N is equal to small W upon E into V litre. जब हमें एम एल में इसकी नॉर्मलता को बताना है तो किस प्रकार से दर्शाते हैं? Capital N is equal to यानी कि normality is equal to small W into thousand upon E into E क्या है यहाँ पर? विलेय का तुल्यांकी भार। तो capital E into capital V और किसमें? मिलीलीटर में। और इसका जो मात्रक होता है वो होता है ग्राम तुल्यांक प्रति लीटर या फिर नॉर्मल। फॉर्मूले में जो ई है वह क्या है? तुल्यांकी भार। तो तुल्यांकी भार क्या होता है? परमाणु भार बटे संयोजकता। तुल्यांकी भार का जो फॉर्मूला होता है वो होता है परमाणु भार बटे संयोजकता। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं मोल प्रभाज यानी कि mole fraction. जो हमारे पास तनु विलयन होते हैं, जो तनु विलयनों का सांद्रण होता है उसे जो है ग्राम अणु भिन्न या फिर मोल प्रभाज के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो यहाँ पर जो किसी विलयन का मोल प्रभाज होता है, किसी विलयन में उपस्थित किसी अवयव, वो अवयव कौन कौन से हो सकते हैं, वो जो घटक है वो कौन कौन से हो सकते हैं, वो हो सकते हैं विलेय या फिर विलायक। तो किसी विलयन में उपस्थित किसी अवयव के मोलों की संख्या और विलयन में उपस्थित संपूर्ण मोलों की संख्या के अनुपात को क्या कहते हैं? मोल प्रभाज कहते हैं। सपोज that माना किसी विलयन में विलेय के मोल कितने हैं? स्मॉल एन है। उसके बाद विलायक के मोल कितने हैं उसी विलयन में? कैपिटल एन। तो विलयन के कुल मोल कितने हो जाएंगे? Small N plus capital N. अभी मैंने परिभाषा बताई किसकी? मोल प्रभाज की, कि किसी एक अवयव के मोलों की संख्या का संख्या बटे विलयन में उपस्थित संपूर्ण मोलों की संख्या का अनुपात जो होता है उसे मोल प्रभाज कहते हैं। तो हमें यहाँ पर जो है विलेय का मोल प्रभाज निकालना है। तो विलेय का मोल प्रभाज क्या हो जाएगा? विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या, और विलयन में क्या क्या आ जाएंगे? विलेय प्लस विलायक के मोलों की संख्या। तो इसको जो है किसको, मोल प्रभाज को जो है एक्स से प्रदर्शित करते हैं या फिर या फिर काई से। किससे? काई से, सी एच आई, या फिर एक्स से प्रदर्शित करते हैं या फिर काई से। तो यहाँ पर हमें जो है विलेय के विलेय का मोल प्रभाज ज्ञात करना है, तो हमें पता है कि विलेय के मोलों की संख्या हमने स्मॉल एन मान रखी है। तो विलेय का जो मोल प्रभाज हो जाएगा X N is equal to small N upon N plus capital N. और इसी प्रकार से जो है हम विलायक का मोल प्रभाज भी ज्ञात कर सकते हैं। विलायक के मोलों की संख्या बटे विलयन के कुल मोलों की संख्या, यानी कि विलेय प्लस विलायक के मोलों की संख्या। तो ये हो जाएगा X N is equal to capital N upon N plus capital N.
यहाँ पर ध्यान देने योग्य एक बात है कि किसी विलयन में उपस्थित विलेय तथा विलायक के मोल प्रभाजों का जो कुल योग होता है वो सदैव एक होता है, यानी कि X N plus X capital N is equal to क्या वन होता है। किसी विलयन में उपस्थित विलेय व विलायक के मोल प्रभाजों का जो योग होता है वो सदैव एक होता है। कितना होता है? एक होता है। और किसी एक अवयव का जो किसी, जो विलयन के किसी एक अवयव का जो मोल प्रभाज होता है उसका मान जो होता है जीरो से अधिक और एक से कम होता है। वो या फिर विलेय का मोल प्रभाज हो या फिर विलायक का मोल प्रभाज हो, लेकिन विलेय तथा विलायक दोनों का जो मोल प्रभाजों का योग होगा वो कितना होगा? एक होगा। तो आज का टॉपिक हमारा पर यहीं पर फिनिश होता है स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching. Drop a like if you enjoyed. Subscribe for more updates. Thank you.